नमस्कार दोस्तों दोस्तों आजह हम बातकरेंगे पृर्येटस के लिए पधे के दर्द जोड़ों के दर्द और माइगरें के दर्द अयके एक इलागे के बारे में और वह दोस्तों अदर्ग हैं अदर्ग को सभी वह खुब ही पहिचानते हें यह हम track को किचन में हमें मिल जाएगा इसका सबसे ज्यादा इस्तमाल चाय के स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है इसका मतलब यह नहीं है कि अधरक किसी और सीज में काम नहीं आता है अधरक को दर्द को दूर करने का रामबान इलाज कहा जाता है शदीर में हो रहें कई प्रकार क सबसे ज़्यादा सर्दियों में किया जाता है इस मौसम में अद्रक खाने से खासी जुगाम जिसी परिशानियों से बचा जा सकता है अद्रक में प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट्स आयरन कैल्सियम जैसे पोशक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे श्रीर को स्वस्थ रखने मे मदद करते हैं अद्रक खाने से कई फायदे होते हैं यहां थूर पर गsound स्ट की लाज केAs लिए को गनों कारण जरतकर सबचियों के लिए किया जाता है अधर निवारएं रूप में इस्तिमाल कि या सकता है अधरक में एंटि मैक्रोबील यां औरे anti-inflammatory गुण होते हैं अध्रक में anti-inflammatory properties होती है जो जोड़ों के दर्दों को खत्म करने में सहायक है अध्रक को खाने या इसका लेप लगाने से भी दर्द खत्म होता है इसके लेप बनाने के लिए अध्रक को अच्छे से पीस लें उसमें हल्दी मिला लें इस पेश्ट को दि कीमर रखता है और जिससे पसीन अधिक आता है और शधीर गर्म बना रहता है जिन लोगों को मागरीन की समस्या हैं उद्रक रामहना हैं जब भी मागरीन का टैक आया तब आप अद्रक की चाय बना कर पी हैं इसको पीने से मागरेन में होने वाले दर्द और उल्टी सेर काफी हद तक रहात मिलेगे अद्रक कॉलिस्ट्रोल लेवल को कम करने में ब्लड प्रेसर को ठीक रखने खोन को जमने से रुकने का काम करता है इसे दिल समंधी बिमारियां भी नहीं करने मिलता है इसकि लावाध खाने में महीलावां में एक अगर किसी को भूग कम लगती है और उसे बढ़ाना है तो इसमें भी अध्रक काफी फाइदा कर सकता है अध्रक के सेवन से खाने में मौजब को डाइजेस्ट करने में मदद मिलती है जिसे जल्द हमारी खाने के एक्षा बढ़ जाती है तो दोस्तों इस तरह से अध्रक का उपयोग आपको कई समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है तो इस वीडियो बस इतना ही दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो जानकारी ग्यान प्रदलगी हो से कुछ सिखने जानने को मिला होते से लाइक और शेयर करें और हमारे सभी हेल्थ और ब्यूटी टिप्स को देखने के लिए हमारे से यूटीप चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें तो अगले एपिसोड में एक नई जानकारी साथ फिर से मिलता तो नता क्ले नमस्कार